हे गाइज, आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। आ गया हूं फिर से एक नया सा वीडियो लेकर। इस वीडियो में आप सभी दोस्त जानेंगे साइकोलॉजी Honours का 100 से लेकर 150 तक का Answer key. पिछले वीडियो में आप सभी दोस्तों ने देखा है एक से लेकर 50 तक का एक वीडियो है और 50 से लेकर 100 तक का एक वीडियो है। अभी तक आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो मैं वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, उस वीडियो को देख लीजिएगा इस वीडियो को देखने के बाद। ठीक है दोस्तों, चलिए आज का 101 नंबर से शुरू कर कर 150 तक कंप्लीट करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में 151 से लेकर 200 तक का कंप्लीट करेंगे। ठीक है दोस्तों, तेरह आप सभी दोस्तों के सामने 101 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, बाह्य निरीक्षण विधि के गुण है। ठीक है दोस्तों, बाह्य निरीक्षण विधि के गुण है। ऑप्शन नंबर ए में दिया है वस्तुनिष्ठता, बी में दिया हुआ है एक ही समय में अधिक व्यक्तियों का अध्ययन, सी में दिया है विस्तृत क्षेत्र में उपयोग और डी में उपयुक्त सभी। तो 101 का राइट Answer हो जाएगा, 101 का राइट Answer हो जाएगा option number, option number C, विस्तृत क्षेत्र में उपयोग। क्या है राइट Answer? विस्तृत क्षेत्र में उपयोग इसका राइट Answer होगा 101 का। 102 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है और स्नायु कोशिका के प्रकार है। क्या प्रकार है? ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है ज्ञानवाही स्नायु कोश, बी में गतिवाही स्नायु, सी में सहचर स्नायु कोश और डी में उपयुक्त सभी। तो राइट Answer उपयुक्त सभी है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट Answer है 102 का। 103 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है किसी वस्तु का अर्थपूर्ण ज्ञान क्या कहलाता है। ऑप्शन ए में दिया हुआ है संवेदना, बी में प्रत्यक्षीकरण, सी में शिक्षण और डी में प्रेरणा। तो 103 का right answer option number B हो जाएगा, प्रत्यक्षकरण ज्ञान कहलाता है। 103 का right answer option number B है। 104 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है उपस्थित उत्तेज-, उपस्थित उत-, उत्तेजनाओं का तत्कालीन ज्ञान है। ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है प्रत्यक्षीकरण की विशेषता, बी में दिया हुआ है अवधान के प्रकार, सी में स्नायु की जटिलता और डी में दिया है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो 104 का right answer option number A हो जाएगा, प्रत्यक्षीकरण का विशेषता, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट Answer है 104 का। 105 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है प्रत्यक्षीकरण का गेस्टलवादी दृष्टिकोण का आधार है। ऑप्शन ए में दिया है विभेदीकरण, बी में संगठन, सी में सामान्यीकरण और डी में प्रत्यक्षीकृत आकृति। तो 105 का राइट Answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रत्यक्षीकरण की आकृति। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है 105 का। चलिए 106 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, भ्रम कितने प्रकार के होते हैं? तो आप सभी दोस्तों को मालूम होगा भ्रम कितने प्रकार के होते हैं, तो भ्रम चार प्रकार के होते हैं। ठीक है दोस्तों, चार प्रकार के। 107 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, रेल की पटरियां दूर से आपस में मिलती हुई दिखाई देती है, इसे कहते हैं, क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए में अस्थायी भ्रम, बी में अस्थायी भ्रम, सी में प्रत्यक्ष भ्रम और डी में उपयुक्त सभी। तो इसका right answer option number A है, अस्थायी भ्रम के चलते आपस में रेल की पटरियां मिलती हुई दिखाई देती है। चलिए 108 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, भूख प्यास और यौन है, क्या है? ऑप्शन नंबर ए में दिया है सामाजिक प्रेरक है, बी में संस्कृत जैविक प्रेरक है, सी में सांस्कृतिक प्रेरक है और डी में जैविक प्रेरक है। तो right answer option number B होगा, जैविक प्रेरक है। क्या प्रेरक है? जैविक प्रेरक है। ऑप्शन 109 नंबर क्वेश्चन को अब देखते हैं, प्रेरणात्मक चक्र में से निम्नलिखित क्रमों को कौन सही है? ऑप्शन ए में दिया है आवश्यक प्रवणता प्रोत्साहन। तो 109 नंबर को आप सभी दोस्त अपने से मिला लीजिएगा, इजी क्वेश्चन है, प्रेरणात्मक चक्र क्रमों का सही क्रम है। ठीक है दोस्तों, आप मिला लीजिएगा, आप कमेंट कीजिएगा। चलिए 110 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, वाटसन के अनुसार भय, क्रोध तथा प्रेम है, क्या है? ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है द्वितीयक संवेग है, बी में मूल संवेग है, सी में संवेगिक बीमा है और डी में प्राथमिक संवेग है। तो 110 का right answer option number A हो जाएगा, द्वितीय संवेग है। ठीक है दोस्तों, 110 का right answer option number A है। 111 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, बुद्धि का हितत्व सिद्धांत स्थापित किया गया है। ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है बीने के द्वारा, बी में पियाजे के द्वारा, सी में एस्पायरीमैन के द्वारा, डी में बेरोन के द्वारा। तो 111 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बीने के द्वारा। किसके द्वारा? बीने के द्वारा बुद्धि हितत्व सिद्धांत स्थापित किया गया है। 112 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, थॉर्नडाइक ने शिक्षण के नियम बनाए हैं। ऑप्शन नंबर ए में तत्परता का नियम, बी में अभ्यास का नियम, सी में प्रभाव का नियम और डी में उपयुक्त सभी। तो इसका right answer option number B है, अभ्यास का नियम। 113 नंबर क्वेश्चन को अब देखते हैं, संबंधन स्थापित किया गया। ऑप्शन नंबर ए में पावलोव के द्वारा, बी में थॉर्नडाइक के द्वारा और सी में ए तथा बी दोनों के द्वारा और डी में दिया हुआ कोहलर के द्वारा। तो क्या राइट आंसर है इसका? तो option number C right answer है, ए तथा बी दोनों के द्वारा।
एक सौ चौदह नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, पावलोव ने अपना प्रयोग किया, किस पर किया? ऑप्शन नंबर ए में दिया है चूहे पर, बी में दिया हुआ है बिल्ली पर, सी में दिया है कुत्ते पर और डी में दिया है बंदर पर। तो एक सौ चौदह का right answer option number C होगा, कुत्ते पर। किस पर? कुत्ते पर। एक सौ पंद्रह नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, थार्नडाइक के संबंध का सिद्धांत का दूसरा नाम है। ऑप्शन ए में दिया हुआ है अनुकूलन सिद्धांत, बी में साधनात्मक अनुकूलन, सी में प्रयत्न बहुल सिद्धांत और डी में इनमें से कोई नहीं। तो एक सौ पंद्रह का right answer option number B होगा, साधनात्मक अनुकूलन। एक सौ पंद्रह का right answer option number B है। एक सौ सोलह नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, गेस्टाल्टवाद के जनक है। ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है इबिंग्स हॉग्स, बी में दिया हुआ है मिलर, सी में पावलोव और डी में वर्दामाइमर। तो क्या राइट आंसर होगा? पावलोव गेस्टाल्टवाद के जनक है। क्या जनक है? पावलोव, पावलोव। एक सौ सत्रह नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, कोहलर ने अपने प्रयोग में जिस वनमानुष पर प्रयोग किया था उसका नाम था, तो उसका नाम आप सभी दोस्तों को मालूम होगा, सुल्तान था। क्या था? सुल्तान था। Right answer option number A है। एक सौ अठारह नंबर क्वेश्चन, प्रबलन से शिक्षण में वृद्धि होती है, यह कथन है, किसका कथन है? ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है हिलगार्ड का, बी में स्किनर का, सी में मिलर का और डी में कोप्पा का। तो राइट आंसर एक सौ अठारह का ऑप्शन नंबर बी होगा स्किनर का। किसका? स्किनर का। एक सौ अठारह का right answer option number B है। एक सौ उन्नीस नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, स्मृति में कितनी प्रक्रियाएं हैं? ऑप्शन ए में तीन, बी में चार, सी में दो और डी में दिया हुआ है पाँच। तो क्या राइट आंसर होगा? एक सौ उन्नीस का right answer option number A होगा तीन। कितना राइट आंसर होगा? तीन। एक सौ उन्नीस का right answer option number A है। एक सौ बीस नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, स्मरण किन अवस्थाओं से होकर गुजरता है? ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है संकेतन, बी में संचयन, सी में पुनः प्राप्ति और डी में उपयुक्त सभी। तो क्या रा-, राइट आंसर है? एक सौ बीस का right answer option number D है उपयुक्त सभी। चलिए एक सौ इक्कीस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, भूलने का मुख्य कारण है। ऑप्शन नंबर ए में दिया है दो शिक्षण के बीच अंतराल, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो शिक्षण के बीच अंतराल, ऑप्शन नंबर ए ही इसका राइट आंसर है एक सौ इक्कीस का। एक सौ बाईस नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, स्मरण तथा विस्मरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ऑप्शन ए में मानसिक प्रक्रियाएं, बी में बीमारी, सी में स्मृति चिन्ह और डी में दिया हुआ है संवेगात्मक परिस्थितियाँ। तो एक सौ बाईस का right answer option number A हो जाएगा मानसिक प्रक्रियाएं। ठीक है दोस्तों, एक सौ बाईस का right answer option number A है।
123 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, व्यक्ति को श्रेष्ठ प्राणी बनाता है, कौन बनाता है? ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है बुद्धि और चिंतन, बी में दिया हुआ है निरीक्षण करने, सी में अभिरुचि, डी में पूर्व अनुभव। तो क्या राइट आंसर होगा? 123 का right answer option number A होगा, बुद्धि और चिंतन व्यक्ति को श्रेष्ठ प्राणी बनाता है। 124 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है उद्दीपन क्या है? ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है जिसे मापा जाता है, जो अमूर्त है, जिसका प्रभाव देखते हैं, जो अनुक्रिया उत्पन्न करता है। तो राइट आंसर जो अमूर्त है उद्दीपन है। ठीक है दोस्तों, 125 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है विज्ञान का शुभ आरंभ होता है। ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है साक्षात्कार से, बी में आत्मा से, सी में परिवर्तन से और डी में परीक्षण से। तो 125 का right answer option number D होगा, परीक्षण से विज्ञान का शुभारंभ होता है। 126 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है नियंत्रित परिस्थितियों में अध्ययन को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए में मापन, बी में परीक्षण, सी में परीक्षण और डी में दिया हुआ है प्रयोग। तो 126 का right answer option number B होगा परीक्षण। क्या राइट आंसर है? परीक्षण राइट आंसर है। 126 का right answer option number B है। 127 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है तंत्रिका तंत्र की मौलिक इकाई को कहते हैं, क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है संग्राहक, बी में सखिका, सी में स्नायु और डी में सुषुम्ना। तो राइट आंसर स्नायु होगा 127 का। 128 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है संवेदी एवं पेशीय स्नायु को जोड़ने वाला स्नायु है। ऑप्शन नंबर ए में दिया एक्सॉन, बी में संधि स्थल, सी में कोशिका शरीर और डी में सहचर्य तंत्रिका। तो क्या राइट आंसर होगा? सिनेप्स, इंग्लिश में दिया हुआ है सिनेप्स। ठीक है दोस्तों, तो सिनेप्स मतलब संधि स्थल। तो ये right answer option number B है। एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है एक न्यूरॉन को दूसरे न्यूरॉन के बीच। 128 का राइट आंसर होगा सहचर्य तंत्रिका। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है सहचर्य तंत्रिका। क्या राइट आंसर है? सहचर्य तंत्रिका। 128 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी सहचर तंत्रिका, इसको याद कर लीजिए। एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन के बीच के स्थान को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो संधि स्थल कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ उनतीस का।
130 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, प्रतिवर्त क्रिया का संपादन करता है, कौन करता है? ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है हाइपोथैलेमस, बी में सुषुम्ना शीर्ष, सी में सुषुम्ना और डी में स्वायत्त तंत्रिका तंत्र। तो क्या राइट आंसर होगा? 130 का right answer option number B, एक ऑप्शन नंबर डी होगा स्वायत्त तंत्रिका तंत्र। 130 का right answer option number D है। चलिए 131 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। 131 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, शारीरिक ऊर्जा को बचत करने वाले तंत्रिका तंत्र का नाम है। ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है स्वायत्त तंत्रिका तंत्र, बी में परिधीय तंत्रिका तंत्र, सी में दिया हुआ है सहानुकूपी तंत्रिका तंत्र और डी में दिया है प्रभावक तंत्र। तो 131 का right answer option number B होगा परिधीय तंत्रिका तंत्र। ठीक है दोस्तों, 131 का right answer option number B है। 132 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है मास्टर ग्रंथि का नाम है, क्या नाम है? ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है थायराइड, बी में अग्नाशय, सी में पीनियल और डी में पीयूष। Right answer option number D है पीयूष। क्या पीयूष? 132 का राइट आंसर। 133 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है सेतु मस्तिष्क से किस खंड का भाग है? सेतु मस्तिष्क के किस खंड का भाग है? ऑप्शन ए में अग्र मस्तिष्क, बी में पश्च मस्तिष्क, सी में मध्य मस्तिष्क और डी में इनमें से कोई नहीं। तो 133 का right answer option number B होगा, पश्च मस्तिष्क का खंड है। 134 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है संवेगों पर नियंत्रण स्थापित करता है। ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है उपथैलेमस, बी में थैलेमस, सी में वल्कुट और डी में रेगुलेटर तंत्र। तो क्या राइट आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी थैलेमस संवेगों पर नियंत्रण स्थापित करता है। 135 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है प्रेक्षण क्या है? ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है प्रदत्त विश्लेषण, बी में प्राकृतिक निरीक्षण और सी में आमने सामने का वार्तालाप और डी में संप्रेषण। तो right answer option number A है प्रदत्त विश्लेषण प्रेक्षण है। चलिए 136 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है किसी वस्तु के बारे में साधारणतः अनुभूति को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है अवधान, बी में प्रतिमा, सी में संवेदना और डी में प्रत्यक्षीकरण। तो 136 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अवधान। क्या राइट आंसर है? अवधान। 137 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है संवेदनाओं को सार्थक रूप देना कहा जाता है, क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए में प्रतिमा, सी में मनोविग सी में प्रत्यक्षीकरण और बी में दिया मनोवैज्ञानिक प्रक्रम और डी में दिया इनमें से कोई नहीं। तो एक सौ सैंतीस का right answer option number C हो जाएगा, प्रत्यक्षीकरण कहलाता है। ठीक है दोस्तों, एक सौ अड़तीस नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है किसी वस्तु का प्रत्यक्षीकरण समग्र रूप से किया जाता है, किस इसे इसे किसने कहा है? ऑप्शन ए में दिया हुआ है ऑसगुड, बी में फिशर, सी में संरचनावादी और डी में गेस्टाल्टवादी। Right answer option number D है गेस्टाल्टवादी। एक सौ अड़तीस का right answer option number D है। एक सौ उनतालीस नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, एक सौ उनतालीस नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है आकृति रेख उपलब्ध होते हैं किसके लिए? ऑप्शन ए में दिया आकृति पृष्ठभूमि, बी में संवेदना, सी में आकृति और डी में पृष्ठभूमि। तो क्या राइट आंसर है? Option number D right answer है पृष्ठभूमि। क्या पृष्ठभूमि एक सौ उनतालीस का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। चलिए एक सौ पचास, एक सौ चालीस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। गमला चेहरा चित्र की रचना है, किसकी रचना है? ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है हेल्मगॉज, बी में कोप्पा, सी में गोगरी और डी में रूबिन। तो 140 का right answer option number B है कोप्पा की रचना है गमला चेहरा। एक सौ इकतालीस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। किसके द्वारा प्रत्यक्षीकरण में सास बहू का चित्र बनाया गया है? ऑप्शन ए में बोरिंग, बी में लीपर, सी में मन और डी में ऑसगुड। तो राइट आंसर है लीपर, ऑप्शन नंबर बी एक सौ इकतालीस का राइट आंसर है। एक सौ बयालीस नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है संवेदनाएं जो गलत प्रत्यक्षीकरण का प्रादुर्भाव करती है उन्हें कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए में भ्रम, बी में विभ्रम, सी में आकृति पृष्ठभूमि उत्करण और डी में समानुभूति। तो क्या राइट आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बयालीस का right answer option number C है आकृति पृष्ठभूमि उत्क्रमण। ठीक है दोस्तों, एक सौ बयालीस का right answer option number C है। एक सौ तैंतालीस नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है स्थिर वस्तुएं से गति प्रत्यक्षीकरण कहलाता है। क्या कहलाता है? ऑप्शन ए में वास्तविक गति, बी में दिया हुआ विभ्रम, सी में दिया है फाई गति, डी में उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर उपयुक्त सभी है एक सौ तैंतालीस का ऑप्शन नंबर डी। एक सौ चौवालीस नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है विलोप किसका परिमाण है? तो क्या राइट आंसर होगा? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा अवरोध का विलोप इसका परिणाम है। ठीक है दोस्तों, एक सौ चौवालीस का right answer option number A है। एक सौ पैंतालीस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। एक सौ पैंतालीस नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है व्यवहार में उपद्रव या तूफान को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए में तनाव, बी में चिंता, सी में संवेग और डी में प्रेरणा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तनाव। तनाव व्यवहार में उपद्रव या तूफान को कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, तो यार एक बात आप सभी दोस्तों के से करनी है कि आप सभी दोस्त वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, वीडियो को तो देखते हैं लेकिन वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। क्यों करते हैं आप ही सब दोस्त जानिए। एक लाइक करने से आप सभी दोस्तों को कुछ भी नहीं जाएगा, लेकिन मुझे एक मोटिवेट मिलेगा। ठीक है दोस्तों, आप सभी दोस्तों को मालूम होगा कि मैं कितना मेहनत करता हूँ आप सभी दोस्तों के लिए। तो आप सभी दोस्तों का फ़र्ज है कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप सभी दोस्तों को मालूम होगा एक से लेकर पचास तक का एक वीडियो बना हुआ है, पचास से लेकर सौ तक का वीडियो बना हुआ है और एक सौ एक से लेकर एक सौ पचास तक का यह वीडियो बनेगा। ठीक है दोस्तों, एक एक सौ पैंतालीस नंबर क्वेश्चन तक कंप्लीट कर लिए हैं, एक सौ छियालीस से पाँच तो और क्वेश्चन बचा हुआ है, यह पार्ट समाप्त हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए एक सौ छियालीस नंबर क्वेश्चन को जल्दी जल्दी से बताते हैं और इस वीडियो को यहीं पर अंत करेंगे। ठीक है दोस्तों, एक सौ छियालीस नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है सब संवेदनानुभूति में कौन तंत्र अधिक सक्रिय होता है? ऑप्शन ए में शारीरिक तंत्रिका तंत्र, बी में अनुकंपी तंत्रिका तंत्र, सी में कॉर्टेक्स, डी में सह अनुकंपी तंत्रिका तंत्र। तो एक सौ छियालीस का right answer option number A होगा, शारीरिक तंत्रिका तंत्र। एक सौ छियालीस का right answer option number A है। एक सौ सैंतालीस नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है, संवेग की अनुभूति के पहले संवेगात्मक व्यवहार होता है, यह किसने कहा है? ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है सेस्टर सिंगर, बी में Cannon Bard. Option number A में दिया हुआ है सेस्टर सिंगर, बी में कैनन बार्ड, सी में जेम्स लॉन्जी और डी में वाटसन। तो क्या राइट आंसर हो जाएगा? एक सौ सैंतालीस का right answer option number B होगा, कैनन बार्ड ने कहा है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों चलिए एक सौ अड़तालीस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन अभिप्रेरित व्यवहार के लक्षण है? ऑप्शन ए में हृदय गति के परिवर्तन, बी में श्वसन परिवर्तन, डी में व्यवहार में दिशा और डी में प्रबलन। तो क्या राइट आंसर है इसका? व्यवहार में प्रबलन राइट आंसर है एक सौ अड़तालीस का ऑप्शन नंबर सी। एक सौ उनचास नंबर क्वेश्चन को देखते हैं और आज का सेकेंड लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। परिवेश की वस्तु जिस प्राणी प्राप्त करने का प्रयास करती है कही जाती है, क्या कही जाती है? ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है प्रबलन, बी में प्रेरक, सी में उद्दीपन और डी में प्रलोभन। तो राइट आंसर एक सौ उनचास का ऑप्शन नंबर डी है, प्रलोभन कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, पचास नंबर क्वेश्चन।
बुद्धि परीक्षणों को हल करने की योग्यता बुद्धि है, यह किसने कहा है? ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है टर्मन, बी में दिया हुआ है बोरिंग, सी में दिया हुआ है रीड और डी में दिया है वेस्लर। तो 150 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बोरिंग। क्या राइट आंसर है? Boring, option number B. एक से लेकर पचास तक कंप्लीट हो गया है। चलिए मिलते हैं एक सौ इक्यावन से लेकर दो सौ तक का। तब तक के लिए good bye, thank you, most welcome video इतना वॉच करने के लिए।